मैं मुआ विश्मु सर्मा और आप देखने किष्णा क्लासे यूटूब चैनल और आज की स्क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Scalar Quantity and Vector Quantity आज का फर्स्ट पार्ट इस टॉपिक का इस टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं कि Scalar Quantity, Vector Quantity जो है वह उनमें difference का कितनी तरीकी होती है, scale होती है billator होती है, इनकी calculation किस तरीके से की जाती है based, what formula किंदर apply कहला है , किस तरीके से इनका addition होता है , runs, subtraction होता है , multiplication होता है thereof conclusion वह barbaric plans वह जा सकते हैं, लेrim वह कर लगाा होता है और पर diagram भोता है , जाहें कहां किया है et of course , जो एक्जाम पॉइंट अब उसे जरूरी है और वो है पॉंसेप्ट क्योंकि यह पॉंसेट के लिए नहीं होगा ना आपका तो इससे डिलेटी डिली कोई भी चीज आएगी तो आप नहीं कर पाओगे लघ्र है उसके बारे में पता लगेए यह उसके अघ्रकार कोईशन किılan इसके बारे में साथ बंकर उससे रिलेटेड कुछ इंपोर्टेट क्योसे photographs अभी दिसक्क्स करने वाले तो यह वीडियो जो है, वह आप पूरा देखिएगा, तो समझ ज़रिए कि आपने कॉंसेप्ट में से कोई करी मिस कर दिये, और जब किसी सिरीज में कोई करी मिस होती है, बीच में से कोई स्टेप गाई हो जाती है, तो फिर वह सब कुछ भिगर जाता है मामदा, ठीक है अदिस रासी है, स्केळलर क्वाइं पूएं टब तो मैं नहीं के तो हम स्केळलर क्वाइं चुदी है, इसके दाब एक सेціंड्टाइप होरह और है, वह सेक्टाइब अजयए व्यक्तर क्वाइं बताईप्टर क्वाइं यह Prêm K क्वाणब एन्हांट फ्रिक इसको पर सबस्ट दिन कंग जिकर नहीं होता है तो जिरिंगक्तर होता है तो जिए करste sinde रखा जाता है और सबस्क्राइंगर ध stimulation रखाइंगर लिए इनका जिकर नहीं होता या8 या सब्सक्राइब करने के लिए जिने व्यर्थ करने के लिए हमें केवल उनके मेगनिटूड की जुर्थ होती है ठीक है उनका डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं होता उनके डायरेक्शन को बताने की कोई जुर्थ नहीं होता है उनके डायरेक्शन के बारे में बात कभी नहीं करते हैं उन रास्यों को कहते हैं अधिस रास्या ठीक है तो देखें किस तरी का उन्टिटीज होती है जिनको रिपरसेंट करने के लिए जिनको बताने के लिए किसकी जुर्ट होती है के वल उनके मेगनिटूड की जुर्ट होती है परीमान की जुर्ट होती है मतलब उनकी वेल्यू की जुर्ट होती है तो उनको हम कहते है इस्टेलर लिशंद इसर नहीं होता है उनको कहते है कि अनिक पुता कि नहीं होतीं ऊच्छे में बात करूब आ कि मेरे पूफ कोई चीज दो किलो कि आप दो के आगे अब कुन सा ऐ सथ दो किदर इस त में डीस में में नोर्थ में साउठ में हम कभी ऐसे किसे रात नहीं करते हैं, हम लाते हैं, मनलों में एक लिटर दूद united के आखीया है, है, टिक है, टिक है, मैं लिटर दूद North में नोल्गाइं मनली तूद हो गही हो गए है, एक लिटर यह किलो चीनी कोश है कीड़ू किलो च्पड से यह था हम यह यह 1 meter जो बेनकी हरे फिर किस नॉर्थ में सॉथ में इस्थ मैं को हैश्ट में इस function नहीं है ऐसे में अनको हम बहुए मतलब इनको कोई डार्शन होता ही नहीं है इनको क्वर्थ करने के लिए मतलब मैगने इस व्हां अधा τις रासियं वही बात समझे में आगे हैं आपको देखिए जैसे एक्जाम्पल इसके बात कर दिया हम तो इसके एक्जाम्पल की बात करता हूं मैं किलो ठीक है मतलब द्रव्योमार मास ठीक है लेंध यूनिट क्यों दिये मीटर ठीक है इसके अलावा वोल्यूम आइकन एक सैंद्र पूद यूनिट मेटर क्यू गोनलत राइए जीने व्यक्द करने के लिए केरल अब प्रिमान चाहिएम मेधनी चूर चाहिए कहने का मतब तेवल उनकी वेल्यू के बारें बात करेंगे दो किलो पांच मीटर और हजार केजी पर मीटर क्यूब इस तरीके से ठीक है काभी उनके डायरेक्शन के बारे में कोई चर्चा नहीं होगी इने व्यक्त करने के लिए इनकी दिशा के आवसित किらい लिए उसका नहीं होती, तो सदिसङ नहीं जब सदिस नहीं है तो इस उपनल यूग जो है और गुनानफस्च अब यजवी जो है और गुननफस्ट है वो दो इनकी तो चाहर सदिसच शेयरे उए 58 ऑर 54 जो योट कल और tradition, division, duplication, division जो भी है करते हैं प्लस माइनस करते हैं लोगा को अन के लिए दिषा की भी आउशकता होता है मतलब इनके लिए magnitude भी चाहिए इसके अलावा इनके जिसा की भी जुरत होती है direction की भी जुरत होती है मतलब इने ग्रेक्ट करने के लिए मुझे magnitude भी देना पड़ेगा और direction भी शोब करना पड़ेगा तब ही इनको क्या पाजाएगा सदीश राश्या कहीं जाएगी आगेए मेंजी का सब्सक्राइप करיएगे जैसे बल है को इस आजाओ करते हैं फो daunting कर्टाइगा अगेर मेरा सब्सक्राइब है जैसे बल ल usar बंसे करते यह चीज इस पर मैं दो न्यूटन बल लगा रहा हूं दो न्यूटन बल उपर से तो यह काम हो करेगी नीचे तो इसका इस डायरेक्षण फिर्स आ कि जब मैं बल लगाओंगा तो बन नीचे की साइड लगेगा और यह किदर मूँ करने वाली है नीचे करने वाली है इतर से इस दो इस डायरेक्षण चे फोर्स लगाओं तो इसका मतलब बोस्का डायरेक्षण ऐसा है जिस स्वाजर से यह जो वस्तू है वह इस साइड गती कर रही है लाओंगे इसका मतलब यह पोर्स के डायर रही है इसका मतलब यह हुआ बॉस्का डायरेक्षण ữगाओं इसका मतलब जो force है वो vector quantity है क्योंकि इसको परदसीत करने के लिए इसको लिखने के लिए मुझे परिमान तो चाहिए ही चाहिए परिमान यही वेल्यू दो न्यूटन में लगा रहा हूं तो दो न्यूटन जो है वो इसका क्या है परिमान है इसका magnitude है लेकिन दो न्यूटन उ उपर से नीचे की तरफ लगाया जा रहा है तो डायरेक्स यहां पर फिक्स हो गया है इसके लिए यह क्याता आ जाता है वेक्टर क्वांटिटीज कही जाती है आई मेरी बासमद में इसके दाव और भी उदाज़र है जैसे वेलोसिटी वेल यह जो है सदिस राशी है लेकि फख रहा है जब पड़ेंगे तो इसके बारे मिंबताओं गया वेक्न वह है वो सदिस राशी है चार जो और दूरी बटा समय है इसका मतलब यह जो दूरी है डिस्तेंस हो डिस्टेंस भी क्या रहे थी य 11 सिह इसके नधर क्वांटिटी है ज हो इसका मतलब यह जो हता है व विस्तापन बता सबस्किन है डिस्प्लेस्मेंट डिवाईट गाय है में और में है इसब डिस्प्लेस्मेंट विस्तापन यह साल इस एक डिहां आधार क्वाउन्टिटियत तो जब displacement वेक्टर क्वांटिटिटी ए वेक्टर क्वांटिटी इसके अलवा और बात करेंगी इन डिफ्रेंशेशन के बारे में किस किस तरह की वांटिटी उती है परेंगे फिलाल यहां पर यह जांपल सब्सक्राइब की जाती है ठीक है अब जो थाएड है वह प्रदीष रासिया तो प्रदीष एंसर सबसे पहले इसकी बात की जाए तो इनके विए जो सदीष रासिया उनका जो योग का नियम होता है वो चाहिए यह जो कौन्टिटीटी है यह हमेशा सदीषों के योग के नियम का पालंग करती है सदीषों के योग का नियम उसका पालंग करती है मतलब जो इनका योग किया जाएगा दो सदीषों को जोड़ा जाएगा वो इस योग के नियम के इसाफ से क्या जाएगा तो यह क्या करती है फो लो लो ऑफ एक्टर सब भॉह उसको फोलो करती है ठीक है तो इनका जो एदिशन है वो क्या जाएगा लोग है उन्हेंकर स्igorस्त ExportISS लाज इसे तरी सीच अब बात करते हैं प्रदिस, बहुत सारी भुक में इनका जिक्र नहीं है, जिन भुक में इनका जिक्र नहीं है, वहां बताया गया है कि बोतिक राशय के वन दो तरह की होती है, सदिस राशी और अदिस राशी, लेकिन जिन भुक में इनका जिक्र है वहां पर तीन तरह की रा तो तो इस लाही नहीं करता है तो वही बात इन प्रद्श्राश्यों के साथ इनको बाद इसलिए निकाला गया क्योंकि यह सभी स्राशों के रूल्स वोदों नहीं करते अब कौन-कौन से रूल्स वोदों नहीं करते यह देखें तो जो टैंसर रासिया है वो होती है जिनका मेगनिटूड भी होता है मतलब इनका परिमान होता है ठीक है परिमान से फिर्ट कर सकते हैं पर्दसित करने के लिए परिमान जाओ सकता होती है इसके अलावा इनका डायरेक्शन भी होता है कि दे सार इननकी दे सावी होती है अब उस लोग सोट रहंए कि ये तो इसी की तरह है तो मैंने क्या कहा कि रूल को रुप रहते हैं लेकिन पूरे नहीं करता है इसलिक तो बहान इकाल लिया गया है तो देखे परिमान होता है जैसे सदिस रासों के तरह इनका भी मेगनिटूड होता है इनका भी डायरेक्शन होता है मतलब इने भी वेक्ट करने के लिए डायरेक्शन के आउशकता होती है दिसा बतानी पड़ती है लेकिन यह जो है सदिसों के नियम को फोलो नहीं करते हैं ठ सब पालर नहीं करते हैं USB नोट फो लूग को लूट इस फिर इन प्रधीश राश्या का जाता है तो कुछ बूर सदिसलाशो की तरह पढ़ते किरते, उनकी तरह कुछ नियम बोलो करते और कुछ नहीं करते, हो कौन सवा नियम है? सदिसों के योग का नियम, दर लो ओ वैक्तर सम्स इसके मारी बताओ महां मैं जो मरी कि दर लो advertisements है क्या? सदिसों के योग का नियम है क्या लेकिन ये उसको बोलो नहीं करते इसका मतलब ये किसको बोलो करते इसका मतलब ये जो योग का नियम है उसके लिए सदिसों वाला नियम ना बोलो करके अदिसों वाला नियम बोलो करते इसका मतलब ये कुछ भी है सवीयग की तबाटें में जो इनका जिक्र नहीं करतें तोटली में नेगलेट करते हैं वो उनली दो क्वांटिटीटी जी बताते हैं अधिस राश्या और सदीश राश्या कि इससे पहले मैं आँसे बात करना जाओंगा कि स्टुडेंट्स हम टार्गेट लेके चलें हंड्रेड द्यूस का कि जो एक लास है वो लगब हंड्रेड लोगों तन ज आपका जो भी जानकार है रिलेटिव जो भी है उसे आप शेल कीजिए और यह जो प्री कोचिंग चलिए उससे जो लिए ताकि उनको भी फायदा हो और बारबाई रोदर बटकना ना परी साथी साथ किसका क्लास है यूटूब चैनल पे त्वल्ट कर जो फिजिक और जिने फिजिशी कोचिंग की जरूरत है साथी साथ आप उन्हें भी जोल सकते हैं जो कॉंपिटिटिव एक्जाम पटवारी, पुलीस, रेलवे, एंटीपीशी, बैग, एससी इनकी तैयारी क्योंने तो उन्हें भी मैंस के लिए इतो दर बटकना नहीं पड़ेगा क्य होने माला है कि आप इती एरफोर्स के साथ इती रेलवे के त्यारी कर दें तो आप एरफोर्स नहीं के त्यारी कर सकते हैं साथ में रेलवे के लिए कॉंपिटिटिव मैं भी पड़ सकते हैं वरना एक ही फैमिली में एक जो मेंबर है वो एरफोर्स के त्यारी कर रहा है और जो है, solve कर सकते हैं, क्योंकि concept clear करना ही ज़रूरी नहीं है, किसी चीज़ के बारे में जानना ही ज़रूरी नहीं है, उसको practical life में उतारना, उसके concept को use करना, बार बार उससे related problems को face करना ज़रूरी है, ताकि जो आपको experience हो, कि किस तरह की confusion आएगा, और किस तरह के का में solution करना है तोपिक में बात करते हैं, यह जो प्रदिश रासिया है, इनका example बता लेता हूँ है, जैसे विदुद्दारा आए, इलेक्रिक करन, ठीक है, अब कुछ लोग यह पढ़े होंगे, आज तक करियों ने पढ़ा भी है, और करियों ने बुक में भी देखा है, कि जो विदुद दारा अधिस भी नहीं है, तो सदिस भी नहीं है, यह कौन ची रासिया है, प्रदिश रासिया है, लेकिन जिन किताबों में और प्रदिश का जिकर नहीं होता, केवल अधिस और सदिस की ही बात की जाती है, वहां विदुद्दारा को जो है अधिस रासियों में रखा जाता अब लोग सोच रहें कि यार यह कैसे हो सकता है इता में ने चुड़ होता है जैसे दो एंप्यर करन्ट तीन एंप्यर करन्ट और हमने तो इसका डायर्शन भी पढ़ा है कि यह हमेशा फोजिटिव तो नेगिटिव फ्लो होती है इल्लीक किदर से प्रवाइक होता है प्लस तू माइनस मतलबका डइयर्शन भी है तो यह कर दिश राषि क्यूं नहीं है तो थीख फासी क्यूंस ह्यों कर दो पूर्ट कि इनका ये जो विदुदारा जो है ये quantity है ये magnitude और दिशा दोनों होती इसकी लेकिन ये जो सदिसों के योग का नियम है ये जो लो वेक्टर समय ये उसको फोलो नहीं करती इसलिए जिन किताबों में जिन बुक्स में टैंसर क्वांटिटी इसका जिक्र नहीं होता केवल और को अभी राशों में रखा जाता है और जिन में प्रदीश राश्यों का जिपर होता हैuhan यें रखा Ой ईह वीदुदधरा एक च्यों इसके बाद करता है और आपको बताता हूं कि किस तरीके से ये लोग वैक्टर सम्का पालग नहीं करती है थोड़ा रपकर देता हूं इदर में आप नोस जो है लिखने के लिए वीडियो पोस्ट कर लीजिए तरी या फिर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और फिर आप मंस लिख लिए अगरे आप क्योंकि आप जितना हैंड वर्क करोगे जितना रिकन वर्क करोगे कुछ नहीं आपके प्रैक्टिस होगी उतना ही आपको याद होगा अब देखिए नन्हीं कर, सबसे पहले उतना कि लिए लोग व्यक्तरनास, लेक्ता है जोब कर सो होता है तोivos जब दों होती है मान लोग़ं हमारे पास नहीं को दोंब को यह तो दौ बता हुँ किक यह कैसी है तो देखिए सब से कहले मैं इनके इंडिकिंशम की बाद कर लेता हूं इनको लिखा कैसे जाता है इनको 15 कैसे की किया लाता है तो देखें व्यक्त कौ पक्र तूर्श को ज़िए उनको अरिछा जाता है तीर के निसान से जाहे से मांगो में पास वैक्टर कौ अप्रश का अरि ओ Alors वेक्टर को शो करता है अब माल दो एकी वेल्यू जो भी है वो हैं तो यहां वेक्टर लगाने से कुछ होता है कि यहां भी एक ऋब दो लिख दिया है जिसा मैंने लिख दिया है जिसा मैंने भी नहीं लिखी है sorry magnitude मैंने इसका लिख दिया है परीमान मैंने इसके लिख दिया है कि इसकी वेल्यू दिखनी है 10 अब मुझे इसका direction भी लिखना पड़ेगा तो direction लिखा जाएगा IK ठीक है तो अब इसकी पूरा जो ये actual vector quantity है वो इस तरीकी से लिखा जाता है ये A vector है ये बता रहा है कि मैं 17 रासी हूँ और value value ठीकनी है 10 है और ये जो IK अब इसके पर में बात में बात करेंगे आपको है न थोड़ा presence रखिए थोड़ा trust रखिए ठीक है ये जो IK पर ये direction को बता रहा है और IK जो है वो direction बताता है X axis की ठीक है एक्स दिशा की इसका मतलब ये जो A है इसकी value 10 है और किस दिशा में है X दिशा में मतलब इसका direction fix हो गया है इसलिए ये सदिश रासी है ठीक है अब देखिए अगे इसके बाई में और बात करने माले अपन लेकिन सबसे पहले में इस सदिशों की योग की नियम की बात आपको बता दू कि ये सदिशों का योग का नियम होता क्या है उना बहुत स करते हैं इसके लिए इसके लिए सिंपली जो में इडिशन करते हैं लेकिन वी वैक्टर होता तो देख्र के लिए जो है एडिशन का फॉर्मला होता है इसके लिए जितने भी वैक्टर्स है उनको आप जो है यह सम का फॉर्मला है तो में इनका वैक्टर सम इस तरह निकार देखा लिए एसका लिए प्लस बी स्कॉयर और इसका रूप करना पनेगा ठीक है इसके बारे में जब रेक्टर के राश्य के बारे में जब पूरी बार करें तब बता हुआ ठीक है तो मैं इस तरीके से जोना परेगा लेकिन यह जो प्रदीस राश्य है वो इस तरीके से नियम फोलो नहीं करती वो इस तरीके से फोलो करती है ठीक है एक्जाम्पल बताता वो तो मेब वो कि इस तरीगे से कि यहां पर ती रहंडुटि यहां पर अंदर अरह और चार उंहां चैंज T I यहां यह जैए कि मोइल करतार भार्टि आ भांट इतना जाला है आए है मुझा लिकांगि लिकांगी और लुग में कि तो तीन और चार साथ एंप्यर हो रहा है तीन अंदर और चार अंजर आघेगा साथ एंप्यर तो यह ओ गया अधिस राशियों की तड़ा योग यह मैंने कर गया है वेक्टर सम के हिसाब से करो तो देखो कैसे है तो वेक्टर सम का जो ओरिजिनल फॉर्मूरा है जो पहले जो ग्राम समांचर से तुरूस का नियम है वह होता है अब देखें यहां पर निखना पड़ेगा नाइंटी और कोस नाइंटी की वेक्टी होती है जीरो तो मतलब यह पूरा का पूरा हो गया आपका जीरो अब हमारे पास अनली यह बत्या है अब यहां देखिए जगे थोड़ी कम है थोड़ा सा एजस्ट के लिए ठीक है एक हो में तुरी स्कॉर और बी मेरा यहां पर फोर है तो मैं लेग देखें तो हम फोर स्कॉर है तो हमाई पार दोनों ओप्शन है इसके लग समझोए उससाब से और वैक्तर समझे साब से जो फाही बांच रहे हैं वह और दोनों यह उप्शन है तो एंच्छा दान सर्थ होगा क्या तो यह बत चली है टेंसर कॉण्टिटी की मतलब प्रदीश राश्यों की तो यह इस राश्यों की तरह होता है क्योंकि ऐसरी प्रदीश समझ का जो फॉयर फॉलो नहीं करती इसका मतलब यह 7 इंपेर भूर हमारा और चन्सर नहीं होगा तो यह जो है प्रदीश राश्यों में और सब्सक्रद्स है ठीक तो अगली प्लास में हम जो है वैक्टर किसो जो लिखा किस तरीके से फितने तरीके के हुते हैं किस तरीके से वेक्टॉ को री परसेंट किया जाता है keeping students च्तिके सब्सक्राइब टूर की वेक्टलम कौंटिटीटीटी असलिए चोट कि हमारा में और में इस complaint करना हुआ है तो यह हमारा में फोकस यह होता है कि हमें गागर में साधर भरना है क्लास का वीडियो या क्लास फोड़ी छोटी हो लेकिन नोले जादा से जादा हो जाए इसलिए इस टेबल की तरह बदाकर मैंने इसको रिपरसेंट क्या है थोड़ा एक्जांबल दें ताकि ये तीनों जो है इसमें अंतर समझ सकें ठीक है तो मिलते हैं नहीं क्लास में इसके साथ आपको ये वीडियो फसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब करना मत मूलिए साथी साथ बेर आइटन पर क्लिक करना मत मूलिए ताकि आपको लेटेस्ट में दे ना कर तो श्टुड devotion मिलते हैं क्लास में जब तक आपके Hello